Hello student, welcome to O level GS Adda YouTube channel. आज हम लोग नेशनल Education Policy 2019, जो कि 2020 के नाम से भी जानी जाती है, NewEducationPolicy है ये, ठीक है। ये के कस्तूरी रंगन इसरो के जो पहले अध्यक्ष रहे हैं उनकी अध्यक्षता में लाई गई है 1986 को रिप्लेसमेंट करके, ठीक है। नई शिक्षा नीति क्या है, इसका पूरा Draft को मैं पढ़ दे रहा हूँ, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट तो है ही, पर मेंस के क्वेश्चन जो आएंगे पेपर 2 और 3 में आप पूछ सकता है, वहाँ पे डालने वाले फैक्टर्स भी यहाँ से उठते हैं हमारे, ठीक है। नई शिक्षा नीति जो 1986 की शिक्षा नीति की जगह पर लागू की गई है। नई शिक्षा नीति 2020 के अंदर 3 साल से 18 साल तक के बच्चों की शिक्षा का अधिकार कानून 2009 के अंदर रखा गया है। नई शिक्षा नीति का उद्देश्य सभी छात्रों को उच्च शिक्षा प्रदान करना है, ठीक है। पूर्व प्राथमिक शिक्षा, ठीक। नई शिक्षा नीति का उद्देश्य 2025 तक पूर्व प्राथमिक शिक्षा 3 से 6 वर्ष की आयु सीमा को सार्वभौमिक बनाना है और 2025 तक सभी के लिए मूलभूत साक्षरता और संख्यात्मकता प्रदान करना है, ठीक। शिक्षा के लिए सार्वभौमिक पूछ, पहुंच, ड्रॉप आउट्स को पुनः स्थापित करने के लिए शिक्षा की सार्वभौमिक पहुंच सुनिश्चित करनी है। इसके लिए NEP NewEducationPolicy 2030 तक 3 से 18 वर्ष की आयु के सभी बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य स्कूली शिक्षा में पहुंच और भागीदारी प्राप्त करने का उद्देश्य निर्धारित किया गया है, ठीक है। नई सर्कुलर और स्ट्रक्चर, नई शिक्षा नीति में नया सर्कुलर और स्ट्रक्चर है, शैक्षणिक संरचना का प्रस्ताव है, जिसमें 5+3+3+4 का डिज़ाइन है, जो कि आयु वर्ग के 3 से 18 वर्ष के बच्चों को कवर करता है, ठीक है। 5354 याद रखना है, 334 याद रखिएगा, इस स्ट्रक्चर को लिखने में भी अच्छा लगता है। इसके तहत 5 साल का फाउंडेशन स्टेज, ठीक है, 3 साल का प्राइमरी स्कूल और ग्रेड 1 2, ठीक है, 3 साल की तैयारी या लेटर प्राइमरी स्टेज ग्रेड 3 4 5, ठीक। मत दूसरा तीसरा है मध्य या उच्च प्राथमिक चरण के 3 साल के ग्रेड 6 7, कक्षा ये है 6 7 8, ये कक्षाएं हैं जो नंबर है, ठीक है। 4 साल का उच्च या माध्यमिक चरण जो होता है हमारा इंटरमीडिएट 9 10 11 12, तो इसको 5 3 3 4 में डिवाइड किया गया है, ठीक है। कला और विज्ञान।
नई शिक्षा नीति का उद्देश्य छात्रों को कला, मानविकी, विज्ञान, खेल और व्यावसायिक विषयों में अध्ययन करने के लिए लचीलेपन और विषयों की पसंद को बढ़ाना है। ठीक है, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस बैकग्राउंड वालों के लिए। स्थानीय भाषा, मातृभाषा में शिक्षा, चूँकि बच्चे दो से आठ वर्षों के बीच सबसे जल्दी भाषा सीखते हैं और बहुभाषावाद के छात्रों के लिए महान संज्ञानात्मक लाभ होते हैं, कॉग्निटिव प्रॉफिट बोलते हैं इसे। जब आपकी अभिवृत्ति का निर्माण होता है तो उसी में कॉग्निटिव भी आता है। ठीक है, सी ए बी मॉडल अगर आप पढ़ते हैं अभिवृत्ति के लिए। इसलिए बच्चों को प्रारंभिक अवस्था में से ही तीन भाषाओं में विसर्जित कर दिया जाएगा। ठीक है, स्कूलों में तीन भाषा फॉर्मूला की निरंतरता, तीन भाषा फॉर्मूला शिक्षा नीति पर राष्ट्रीय नीति उन्नीस सौ अड़सठ को अपनाने के बाद से और शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी और उन्नीस सौ बानवे के साथ साथ एन सी एफ दो हज़ार पाँच में राष्ट्रीय नीति पर समर्थन जारी रखते हुए जारी रखा जाएगा। लोगों, क्षेत्रों और संघ के संवैधानिक प्रावधानों और आकांक्षाओं को ध्यान में रखें। भारत की शास्त्रीय भाषाओं के लिए एक्सपोजर देश के हर छात्र छः से आठ ग्रेड में कुछ समय के लिए भारत की भाषा पर एक मज़ेदार कोर्स करेगा बच्चों के संवेदन के लिए और इन समृद्ध भाषाओं और उनके कलात्मक खजाने के संरक्षण के लिए। सभी स्कूलों में सभी छात्र सार्वजनिक या निजी माध्यमिक शिक्षा और विश्वविद्यालय के माध्यम से जारी रखने के लिए विकल्प के साथ ग्रेड छः आठ में भारत की शास्त्रीय भाषा के कम से कम दो साल लगेंगे। ठीक, शारीरिक शिक्षा स्कूल के सभी स्तरों पर सभी छात्रों को नियमित रूप से खेल, योग, मार्शल आर्ट, नृत्य, बागवानी, कुछ बहुत कुछ जिसमें शिक्षकों और सुविधाओं की स्थानीय उपलब्धता के अनुसार शारीरिक गतिविधि, व्यायाम में भाग लेने के लिए अवसर होंगे। ठीक है, ये इसके प्रावधान है और जो अनुशंसाएं की गई हैं new economic NewEducationPolicy में। राज्य विद्यालय नियामक प्राधिकरण, ठीक है, प्रत्येक राज्य के लिए राज्य विद्यालय नियामक प्राधिकरण नामक एक स्वतंत्र राज्यव्यापी नियामक संस्था बनाई जाएगी, जैसे नेहरा जैसी संस्था। राष्ट्रीय अनुसंधान foundation N R F, national research foundation, एक राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन की स्थापना सभी विषयों में उत्कृष्ट अनुसंधान प्रस्तावों के लिए प्रतिस्पर्धी वित्त पोषण प्रदान करने के लिए की जाएगी, जैसा कि सहकर्मी की समीक्षा और प्रस्तावों की सफलता से निर्धारित होता है।
राष्ट्रीय शिक्षा आयोग एनईपी का लक्ष्य भारत के प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में एक नया सर्वोच्च निकाय राष्ट्रीय शिक्षा आयोग या राष्ट्रीय शिक्षा आयोग बनाना है। यह दंड देश में शिक्षा की दृष्टि को विकसित करने, कलाकारी, कार्यान्वयन, मूल्यांकन और संशोधन के लिए जिम्मेदार होगा। इसका अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री होंगे। ठीक है, नई शिक्षा नीति के उद्देश्य क्या है? What is the NewEducationPolicy objectives? क्या इसके उद्देश्य हैं, क्यों लाई गई, बेसिकली क्या कारण है? नीति के घोषित उद्देश्यों में एक भारतीय होने में गहरी जड़ें गर्व पैदा करना, न केवल विचार में बल्कि आत्मा, बुद्धि और कर्मों में, साथ ही साथ ज्ञान, कौशल, मूल्य और प्रस्तावों को विकसित करना है, जो मानवाधिकारों, स्थायी विकास और जीवन व्यापन और वैश्विक कल्याण के लिए जिम्मेदार है और प्रतिबद्धता का समर्थन करता है। इस नीति का उद्देश्य उच्च शिक्षा के साथ साथ पहुंच, इक्विटी, समावेशन के लिए एकल नियामक द्वारा हल्का लेकिन तंग विनियमन करना है। NewEducationPolicy का कहना है कि 2040 तक सभी उच्च शिक्षण संस्थान, हाई एजुकेशन इंस्टीट्यूट का उद्देश्य बहुविषयक संस्थान बनाना होगा, बनना होगा, जिसमें प्रत्येक का लक्ष्य 3000 या अधिक छात्र होंगे। 2030 तक हर जिले में या उससे आसपास कम से कम एक बड़ी बहुविषयक संस्था होगी 2030 तक। ठीक है, इसका उद्देश्य उच्च शिक्षा के सकल नामांकन जीईआर को अनुपात को बढ़ाना होगा, जिसमें 2035 तक व्यावसायिक शिक्षा को 26.3% से बढ़ाकर 50% किया जाएगा। एकल स्ट्रीम उच्च शिक्षा संस्थानों को समय के साथ समाप्त कर दिया जाएगा और बहुविषयक बनने की ओर बढ़ेंगे। संबंधित कॉलेजों की प्रणाली को धीरे-धीरे 15 वर्षों में समाप्त कर दिया जाएगा। देश में हाई एजुकेशन इंस्टीट्यूट के वर्तमान जटिल नामकरण जैसे विश्वविद्यालय माना जाता है, संबद्ध विश्वविद्यालय, संबद्ध तकनीकी विश्वविद्यालय, एकात्मक विश्वविद्यालय को विश्वविद्यालय द्वारा बदल दिया जाएगा। एक विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय का मतलब एक बहुविषयक संस्थान होगा जो उच्च गुणवत्ता वाले शिक्षण, अनुसंधान और सामुदायिक सहभागिता के साथ स्नातक और स्नातक कार्यक्रम प्रदान करता है। परिभाषा उन संस्थानों के एक स्पेक्ट्रम की अनुमति देगी और शिक्षण और अनुसंधान पर समान जोर देते हुए, अर्थात अनुसंधान गहन विश्वविद्यालयों को शिक्षण गहन विश्वविद्यालयों के लिए वर्तमान नामकरण जैसे जैसे कि विश्वविद्यालय के रूप में समझा जाने वाला संबद्ध विश्वविद्यालय, संबंधित या तकनीकी विश्वविद्यालय, एकात्मक विश्वविद्यालय के साथ किया जाएगा। ठीक है, जो वेरियस टाइप की यूनिवर्सिटी है उसको बाद में एक सिंगल यूनिवर्सिटी बनाया जाएगा जिसमें मल्टीपल टाइप ऑफ सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाएंगे। ठीक है, नई शिक्षा नीति दो हज़ार नीति से क्या होगा, ठीक है, ये क्या होगा, चेंजेस क्या होंगे। यहाँ तक कि आईआईटी जैसे इंजीनियरिंग संस्थान अधिक कला और मानविकी के साथ साथ समग्र और बहुविषयक शिक्षा की ओर बढ़ेंगे। कला और मानविकी के छात्र अधिक विज्ञान सीखने का लक्ष्य रखेंगे, ठीक है। अब आर्ट्स वाले भी जो होंगे साइंस की तरफ मूव करेंगे वो थोड़े। भाषा, साहित्य, संगीत, दर्शन, कला, नृत्य, रंगमंच, शिक्षा, गणित, सांख्यिकी, शुद्ध और अनुप्रयुक्त विज्ञान, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, खेल, अनुवाद और व्याख्या आदि विभागों को भी सभी को एच ई आई में स्थापित और मजबूत किया जाएगा। स्नातक की डिग्री तीन या चार साल की अवधि की होगी। इसमें कई विकल्प होंगे। उदाहरण के लिए व्यावसायिक या व्यावसायिक क्षेत्रों या दो साल के अध्ययन के बाद डिप्लोमा या तीन साल के कार्यक्रम के बाद स्नातक की डिग्री सहित एक अनुशासन या क्षेत्र में एक साल पूरा करने के बाद प्रमाण पत्र, चार वर्षीय बहुविषयक बैचलर प्रोग्राम, हालांकि पसंदीदा विकल्प होगा ये अभ्यर्थी का, छात्र का। एक academic bank of credit ABC, कभी पूछ लिया जाए एबीसी किससे जुड़ा है तो शिक्षा से भी जुड़ा हुआ है, ठीक है। एबीसी सूचकांक वाला नहीं, वो स्वास्थ्य से है, ये शिक्षा वाला है, ठीक है। स्थापित किया जाएगा जो अर्जित किए गए एकेडमिक क्रेडिट को डिजिटल रूप से संग्रहित करेगा, जैसे डिजी लॉकर है आपका। यदि छात्र एक कठोर अनुसंधान परियोजना को पूरा करता है तो चार वर्षीय कार्यक्रम भी अनुसंधान के साथ हो सकता है, ठीक। आईआईटी, आईआईएम आदि के साथ समग्र और बहुविषयक शिक्षा के लिए मॉडल सार्वजनिक विश्वविद्यालय, जिन्हें एम ई आर यू एस बहुविषयक शिक्षा और अनुसंधान विश्वविद्यालय है ना, मल्टीपल एजुकेशन रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ कहा जाता है, स्थापित किए जाएंगे। मेरूज उच्च शिक्षा संस्थान निरंतर और व्यापक मूल्यांकन की दिशा में उच्च स्तर की परीक्षाओं से दूर हो जाएंगे, ठीक। भारत को सस्ती लागत पर प्रीमियम शिक्षा प्रदान करने वाले वैश्विक अध्ययन गंतव्य के रूप में बढ़ावा दिया जाएगा। विदेशी छात्रों की एक मेजबानी करने वाले प्रत्येक संस्थान में एक अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय स्थापित किया जाएगा, ठीक है। उच्च प्रदर्शन करने वाले भारतीय विश्वविद्यालयों को अन्य देशों में परिसर स्थापित करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। दुनिया के शीर्ष सौ विश्वविद्यालयों में से चयनित विश्वविद्यालय को भारत में काम करने के लिए सुविधा प्रदान की जाएगी, ठीक है। ऐसी प्रविष्टि की सुविधा देने वाला एक विधायी ढांचा रखा जाएगा और ऐसे विश्वविद्यालय को भारत के अन्य स्वायत्त संस्थानों के साथ विनियामक, शासन और सामग्री मापदंडों के विशेष जानकारी दी जाएगी।
प्रत्येक शिक्षा संस्थान में तनाव और भावनात्मक समायोजन से निपटने के लिए परामर्श प्रणाली होगी, जिसे भावनात्मक बुद्धि आप पढ़ते हैं पेपर फोर में। इमोशनल इंटेलिजेंस डैनियल गोलमैन की थ्योरी है। किसी भी सक्सेस में आपका 80 परसेंट जो रेशो होता है या परसेंटेज बोल लीजिए आप, आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस होती है। इसके फाइव कंटेंट्स होते हैं, तब जाके आप ई आई काम करती है आपकी। I Q आपकी किसी भी सक्सेस में या डिसीजन मेकिंग में ट्वेंटी परसेंट ही मेजर रोल प्ले करती है। इंटेलिजेंस क्वेश्चन जिसे बोलते हैं हम लोग। S C S T O B C व अन्य एस ई डी जी से संबंधित छात्रों की योग्यता को प्रोत्साहित करने का प्रयास किया जाएगा। व्यावसायिक शिक्षा को अगले दशक में चरणबद्ध तरीके से सभी स्कूलों और उच्च शिक्षा संस्थानों में एकीकृत किया जाएगा। 2025 तक स्कूल और उच्च शिक्षा प्रणाली के माध्यम से कम से कम 50 प्रतिशत शिक्षार्थियों को व्यावसायिक शिक्षा के लिए जोखिम होगा। बैचलर ऑफ वोकेशनल 2013 में शुरू की गई डिग्री मौजूद रहेगी, लेकिन अन्य सभी स्नातक कार्यक्रमों में नामांकित छात्रों के लिए व्यावसायिक पाठ्यक्रम भी उपलब्ध होंगे, जिनमें चार वर्षीय बहुविषयक स्नातक कार्यक्रम शामिल है। ठीक है, लोक विद्यार्थी अर्थात भारत में विकसित व्यावसायिक ज्ञान छात्रों के लिए सुलभ बनाया जाएगा। मानव संसाधन विकास मंत्रालय, जिसे शिक्षा मंत्रालय का नाम दिया जाएगा या जा सकता था, रिकमेंडेशन थी, पर आज ये अप्रूवल हो चुका है प्रधानमंत्री द्वारा। व्यावसायिक शिक्षा के एकीकरण के लिए एक राष्ट्रीय समिति का गठन किया जाएगा, N C I V E। नीति एक राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन बनाने के लिए भी बोलती है, एन आर एफ, है ना। इस नीति में भारत के कुछ शिक्षा आयोग एच ई सी आई के निर्माण का भी उल्लेख है, हाई एजुकेशन कमीशन। नई शिक्षा नीति ये पहले का है, ठीक है, जिस समय ये Draft बना था, केंद्र सरकार द्वारा अनुमोदित देश भर में उच्च शिक्षा संस्थानों के लिए एकल नियामक एच ई सी आई परिकल्पना करती है और उच्च स्तर शिक्षा परिषद H E C I higher education council of India विभिन्न भूमिकाओं को पूरा करने के लिए कई कार्य क्षेत्र होंगे। एच ई सी आई पहली ऊर्ध्वाधर राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा नियामक परिषद N E N H E R C होगी। यह एक शिक्षा सहित उच्च शिक्षा के क्षेत्र के लिए सामान्य एकल बिंदु नियामक के रूप में कार्य करेगा, हालांकि यह चिकित्सा और कानूनी शिक्षा को बाहर करेगा। ठीक है, आपका जो एच ई सी आई जो ऊर्ध्वाधर ऊपर उठते हुए ये ऐसे, ठीक है।
एच ई सी आई की दूसरी ऊर्ध्वाधर एक मेटा मान्यता प्राप्त निकाय होगी, जिसे राष्ट्रीय प्रत्यायन परिषद एन ए सी कहा जाता है। आप देखते होंगे यूनिवर्सिटीज़ जो होती है एन ए सी अप्रूव्ड होती हैं, और हालांकि एक्ट उनका यू जी सी अप्रूव्ड होता है 1956। संस्थानों का प्रत्यायन मुख्य रूप से बुनियादी मापदंडों, सार्वजनिक स्वप्रकटीकरण, सुशासन और परिणामों पर आधारित होगा। इसे नैक द्वारा निगरानी और देखरेख करने वाले मान्यता प्राप्त संस्थानों के एक स्वतंत्र परिस्थितिकी तंत्र द्वारा किया जाएगा। H E C H E C I का तीसरा वर्टिकल हायर जो है ऊर्ध्वाधर education grant council, high education grant council होगा, जो कॉलेजों और वर्सिटीज़, मतलब शॉर्ट फॉर्म में यूनिवर्सिटीज़ को वर्सिटीज़ भी बोल देते हैं, कि फंडिंग और फाइनेंसिंग करेगा। ठीक है। एच ई सी का चौथा vertical general education council G E C होगा, जो उच्च शिक्षा कार्यक्रमों के लिए अपेक्षित सीखने के परिणामों को फ्रेम करेगा, जिसमें एट्रीब्यूट स्नातक गुण भी कहा जाता है। जीईसी द्वारा एक राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा योग्यता फ्रेमवर्क तैयार किया जाएगा, national higher education qualitative framework. वर्तमान में उच्च शिक्षा निकायों का विनियमन विश्वविद्यालय अनुदान यूजीसी, अखिल भारतीय तकनीकी एआईसीटीई जिसे बोलते हैं, जिससे आपकी बीटेक यूनिवर्सिटी अप्रूव्ड होती है, एमटेक, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई जैसे निकायों के माध्यम से किया जाता है। विनियमन एनएचईआरसी, प्रत्यायन एनएसी, निधिकरण एचईजीसी और शैक्षणिक मानक setting GEC, over reaching autonomous छाता बॉडी मतलब अम्ब्रेला टाइप की स्कीम। सभी स्वतंत्र वर्टिकल का कामकाज स्वयं पारदर्शी सार्वजनिक प्रकटीकरण पर आधारित होगा और अपने काम में दक्षता और पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए मानव इंटरफेस को कम करने के लिए प्रौद्योगिकी का बड़े पैमाने पर उपयोग करेगा। व्यावसायिक परिषद जैसे भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर आपका है, पशु चिकित्सा परिषद, ठीक है, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई, वास्तुकला परिषद सीओए, राष्ट्रीय व्यावसायिक शिक्षा और प्रशिक्षण परिषद एनसीवीटी आदि पेशेवर मानक सेटिंग निकायों P S B P S S B S के रूप में कार्य करेगा।
कार्यों का पृथक्करण का मतलब होगा कि एच ई सी आई के भीतर प्रत्येक ऊर्ध्वाधर पर एक नई एकल भूमिका पर ले जाएगा, जो नई नियामक योजना में प्रासंगिक, सार्थक और महत्वपूर्ण है। ठीक है, ये इसके प्रोविजंस थे NewEducationPolicy के, जो कि एग्ज़ाम के प्रॉस्पेक्टिवली बहुत ज़्यादा आने योग्य भी है, क्योंकि इतनी पुरानी पॉलिसी को हमने चेंज किया है। कब से यूजीसी के बाद चेंजेस किए गए थे, एजुकेशन कमीशंस कई सारे आए थे, पर ये इतना लॉन्गेस्ट और दीर्घकालिक इसके अंदर उपाय किए गए हैं कि भारत की जीईसी और एजुकेशन पॉलिसी को लॉन्ग टाइम गोल्स के साथ अचीवमेंट करनी है। ये मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से तो है ही इंपॉर्टेंट, प्रीलिम्स से इसके फैक्ट्स आ जाएंगे कि कितने कितने पे कौन सा त्रिभाषी फार्मूला है, कैसे कैसे टाइप की स्टडीज़ के पॉइंट ब्रीफ किए गए हैं, तो ये इस प्रकार के क्वेश्चन आ सकते हैं। RO-ARO भी 16 प्रीलिम्स होने वाला है और ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर 2020 का प्रीलिम्स होने वाला है और UPPSC और UPSC में ये क्वेश्चन आने वाले हैं और इससे एक्सपेक्टेशंस भी की जा सकती हैं। इसी टाइप के जो कि इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे जिस पे हम लोग को कमांड कर लेनी है, एग्जाम में आने ही है, वही सारे मैं चीज़ें यहाँ पे आपको लाऊंगा। ओके।